हलो गाइज आप सभी का अपने हडियस ट्यूटोरिल पर स्वागत है आज हम लोग देखेंगे कि जैक बोर्ड में अभी आप लोगों का क्लास नाइन का रेजिस्टेशन फोम भराया जा रहा है तो उसे कहों लोग यहाँ पर एक बार सम्मराइज करने वाल है कि आप लोगों मिस्टेक नहीं होना चाहिए इसको ध्यान देना है तो कोशिस कीजिएगा कि कहीं पर भी मिस्टेक ना हो स्पेलिंग में या कहीं पर भी तो देखिए उपर लिख्या हुआ है यहाँ पर मैं कलर चेंज करता हूं देखिए जार्खण एकेडमिक कॉंसिल राची इस्टूट इंफोर्मेशन सीट फोर सेकेंडरी रेजिस्ट्रेशन यहाँ पर सोट में लिख्या हुआ है सेशन दोजार एकिस टेश एंड क्लास नाइन एक्जामिनेशन दोजार बाइस यहाँ पर देखिए डली फिल्द इनफॉर्म इस टू बी सब्मिटेड टू दा इस्टूट बै पूछा था कि online रीजिट्रेशन य सको online यह उफफलाइन चल्ण been है लोक्त करना इसकों ओनलाएन करेंग इसको द्यान देना है किसी ने मुझे से पूछा था था कि online registration ना या offline गार तो आप लोगों को offline hi school में जमा करना है iis इसकूल वाले इसे ओनलाइन करेंगे चले हम लोग फॉर्म भरते हैं यहां पर देखिए सबसे उपर यहां पर लिखा हुआ है code and name of institute यहां पर इसकूल का या institute का code भरना है आप लोग को यह कुछ आपको अपने इंस्टिट्यूट का नाम लिखना है जो पर इंस्टिट्यूट में अपर पढ़ते हैं यहां पर आपका नाम लिखना है यहां पर जाहां से आपका registration हो रही जिस स्कूल से पहला इसे की मेया नाम हलदर सी है तोrogen önce सब्सक्राइब दिखिए एच कैपिटल लेटर से भर नहीं इसको ध्यान देना है एफिर एल डी एच विल्कुल साफ साफ होना चाहिए एच ए आर मेरा नाम हो गया हलदर अब सी मेरा टाइटल है तो उसको लिखने के लिए एक यहां पर हम लोगों को एक जो डबा उसको इस तरीके से बिल्कुल साफ साफ दिखना चाहिए जो कुछ भी आप लिखिएगा और यहां पर दिखिए यूज करना है कि आप बोल पेन यूज करना है यह मैं छोड़ दे रहा था बहुत ही इंपोर्टेंट है बोल पेन और वहीं ब्लैक पेन होना चाहिए ब्लैक बोल प मतलब होता है अगर Chem अगर है reaction अगर करना है तो । अगर लड़की है तो फिमेल उसके बाद फोर नहीं देखिए दिव्यांग मतलब होता है अगर आपका कुछ शरीर में प्रोब्लेम है तो अगर अंधे में टिक करिएगा अगर आप बहरे हैं तो बहरे यहां पर डिफ में उस तरीके से डंब और यहां पर बहुत सारा मतलब होता है अपंग तो उसके तो अगर समयर अंधे हैं यहां पर इसलम है तो आई है अंधे मुझे करता है तो यहां पर कुछ और अगर को आपका रिलिजिय करना है अगर एक्जामपल यहां पर मैं हिंदू हूँ यहां पर मैं हिंदू को टिक करता हूँ इस तरीके से अब देखिए साथवा नमबर नेशनल लिटी मतलब की आपका राश्ट्रियता क्या है आप इंडियन है यहां पर अधर है तो मेजोरिटी सायद आप इंडियन ही होंगे तो यहा देखिए 8 नमबर में student आधार नमबर यहां पर आपको UID नमबर आपका लिखना पर एजमपल आपका 1 2 3 0 4 5 6 और यहां पर 7 8 9 0 1 इस तरी के से रहेगा तो जो कुछ भी है UID आपको यहां पर भरना है आपका ओके और बिल्कुल साफ साफ लेटर से भरियेगा साफ साफ सुन् भर फी अगर आप सहर में रहते हैं तो अर्बन को technology करना है you can सहर के लिए सहर के लिए और इवाल जाओ के लिए डिए देखि ONवर उपका कोन सा तो यह आप एक बाद जरूर घर में और इसकुल में बात कर लिजेगा फिर दिखें नेक्स्ट तेर नमबर मदर सने यहाँ पर मेरी मां का नाम सोनी नहीं लेकिन अगर मैं सोनी लिखूँ स ओ इन यहाँ पर केपिटल देना है सब कुछ ऑके सब केपिटल होना चाहिए सोनी य और यहाँ पर जो गेप उसको छोड़कर फिर देवी लिखना है दे देवी इस तरीके से गेप यहाँ पर देना जरूरी है नाम और टैटल के बीच में और अगर बहुत लंबा नाम है तो आप इस लाइन का भी यूज कर सकते हैं अदर्वाइस यह बस ऐसे ही दे दिया है क तो निचे भी उसका यूज किया जा सके अब देखिए नेक्स्ट 11 नमर में फादर्स नेम यहाँ पर फादर्स नेम लिखना है फिर अगर मेरे पिता जी के नाम राम है तो इस तरीके से लिखना है राम फिर यहाँ पर कुमार या फिर सिह मैं देता हूं एस आई एन जी टेली स्कुल जाते हैं तो आप्लोब मेज़ोरिटी सायबर ही हों के टेली स्कुल जाने माले हैं तो रगूलर को टिक करना है और कोई इस्टूडेंट ऐसे होते हैं जो सिर्फ exam लिखने सिर्फ परिक्षा देने के लिए स्कूल जाते हैं उाब उन्यों बढ़ते हैं यहाँ यहाँ पर थर्टी नमर देखो कम्मुण्यकान एड्रेस यहां पर आपको और देना है लेकिन यहाद रहिए कि आपका जो ऊरिजिनल जो यूकिंवां बना है यहाँ पर इस तरके से बरिएगा फिलेज करके भी आ फिर यहां पर डेस्ट दिजेगा यह सोट कुम है भी आई डवल लिएज को सब्सक्राइब अब मैं यहां पर पोस्ट लिखतेता हूं के पोस्ट लेकिन यहां पर जगा मेरा कम उजाएगा इसलिए मैं यहां पर नीचे लिखता हूँ देखें, P O S T, पोस्ट, पोस्ट सिम्डेगा है, तो यहां पर में लिखता हूं, सिम्डेगा, S I M D E G A, सोरी, A Сिम्डेगा हो गया, अब यहां पर हम लोग P Courant भी ढाल सकते हैं, यहां पर हम लोग डिरेक्ट डिस्टिक्ट लिखते हूं कि D I S T, यह डिस्टिक्ट का सोटफ हो है फिर देना है उसके बार फिर से सिम्ड़ेगा हो गया अब यहां पर आप अपना इस्टेट भी डाल सकते हैं एस टी ए टी इस्टेट फिर एक यहां पर डेस देकर फिर जारखन पुरा लिक दीजेगा जे एच ए आर के एच ए एन डी जारखन इतना काफी है आप इन कोट भी डाल सकते हैं कहीं पर एज़ेस्ट कर दीजेगा अगर जगर रहेगा तो अब बढ़ते हैं नेच्ट नीचे उसने दीजेट लिखा हुआ है चैटा नंबर में यहां पर आप देख सकते हैं इस्टेट लिखा हुआ है सब्सक्राइब जारखन उसके बार दिखिए यहाँ पर पंदरने नंबर नंबर यैनि कि पीन कोड पीन कोड आपका जो पोस्ट है उसका पीन कोड रहता है जिससे क कि यहां पर देखिए मैंने लिखा है तो सिंद्यगा का अलग पीन कोड है तो पीन कोड को आपको भरना है आपके पास अगर प्वों है तो अपना नमर दीजिए नहीं तो तो अपने पैरेंट्स का नंबर दे सकते हैं यहां पर ओके जैसे कि 1234567008 इस तरीके से हमारा फोन नंबर होता है तो यह आप यहां पर दे दीजिएगा कुछ भी यह गलत फोन नंबर होके कोई इस पर कॉल मत कीजिएगा नेक्स देखिए 17 इमेल आइडी आपका फोन में है तो इमेल आइडी भी दे दीजिएगा फरेक्व इंपर मैं अपना इमेल आइडी डालता हूं तो हल्दर से ही एच यहां पर ए ल डी एच ए आर हल्दर एस आई एन जी एच सी फिर जीरो सिक्स के फिर एट दिरेट इस तरीके से इसको एट दिरेट पढते हैं एट दिरेट जीमेल एट अट्थां तो इस तरीके से अगर अस्था नहीं है तो देख लीजेगा आप इधर कम्लीट कर दिजिएगा ओऊ इधर कम्लीट नहीं करना है मेल हो गया फिर यहाँ पर डोट लगाना है फिर कॉम हल्धर सीन 05-808-gmail.com हो गया इतना कम्प्लीट अब यहाँ पर देखिए क्लास रोल नंबर डालना है क्लास रोल नंबर तो आपका जो कुछ भी है 20 नंबर में लिखा हुआ है medium of examination यह बहुत important है तो अगर आपको लेंग्वेज में आप पढ़ाई करते हैं उसी लेंग्वेज को यहाँ पर स्टेक्ट करना है है में जो रेटी हिंदी होना चाहिए तो हिंदी को आप यहाँ पर टीक कर दिजिये गा अब देखते हैं एक इस नंगर में तो में हिंदी ही होता है पिए पर इंगलीजे को लिभा सकते हैं से यहां पर निक्षख सकते हैं यहां पर संसक्रेट यह फिर आपका अधर उर्धू है तो आप उर्धू भी यहां पर सकते हैं इस तरीके से ज topic लीशेगा अवल इस्वेल्स को संस्क्रेट रहता हैं तो किसी का ऀर्दू तो बेंगाली तो किसी का अड़िया अलग-अलग सब्जेक्ट यहां पर लेंग्वेज रहता है यह हो गया अब यहां पर देखिए यहां पर एक स्पेस दिया हुआ यहां पर आपका फोटो होना चीए पासपोर्ट साइज कर सकतें हैं यहां पर पूरा नाम होना चीए तेहां पर मैं लिखूंगा पूरा नाम लिखना है सोट फॉम नहीं करना है कि आप अपना जो सिगनेचर है उसको सोट कर सके तो इसलिए पूरा नाम लिखना है साप साप अपना राइटिंग में और यहां पर दिखिए सिगनेचर कराना है अपने पेरेंट्स से या तो आप अपने फादर से करा सकते हैं या फिर मदर से करा सकते हैं यहां पर कराईएगा और उसके बाद सब कंप्लीट हो जाएगा होने के बाद आप क्या किजिएगा कि नीचे यहां पर रिखिए इसको कुछ भी छड़ छड़ नहीं करना है यह जो नीचे है तब इसकूल वाले करेंगे तो आपको बस इतना ही फॉंग भरना है जितना मैंने उपर बताया है अगर कहीं पर फिर भी दिक्कत हुआ है तो मुझे कमेंट कर दीजे में अच्छे लिए करेंगा और वीडियो को है बाले किना है वाले करेंगे तो मैंने वह चूएब एर भी और वाले कार बस्ट भाले करेंगे तो पर प्रहां करेंगे है अपसून भी टाम पर दीजे अटेश, करेंगेया